Hello friends, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम इसमें करने वाले हैं बिहार के Current Affairs, जो कि नवंबर महीने के हैं। मतलब हम इसमें अक्टूबर के, सितंबर के कुछ Current Affairs को क्या करेंगे, साथ में डिस्कस ज़रूर करेंगे। तो हमारा इनिशिएटिव हमारा बिहार प्यारा बिहार जो है चल रहा है वो जनवरी 2020 से चल रहा है। मतलब हम पूरे साल के Current Affairs को लेके चल रहे हैं और हर महीने आपको ऐसे ही Current Affairs जो है वो मिला करेंगे। और गाइस, my self Ashu Bansal, ये आपके जो भी एग्जाम, जिस तरह से बिहार गवर्नमेंट की तरफ से एग्जाम का एक लिस्ट जारी किया गया कि फरवरी तक आपके 2021 तक जो एग्जाम होने हैं उसमें सारे Current Affairs के लिए ये वीडियो जो है वो सहायक रहे। और इसको याद रखना आपने, जो भी Current Affairs हम करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्सेज से कवर किए गए हैं, खास करके जो इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर हैं। अगर आप देखोगे ऑफिशियल प्रेस रिलीज है सरकार की, उसमें से कवर किए गए, तो कोई भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हम नहीं छोड़ेंगे। और इस वीडियो में आ, हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए कि जो इंग्लिश में क्वेश्चन मिलेंगे साथ में हिंदी में भी मिलेंगे, तो आपको क्वेश्चन को समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन जो ऑप्शन होगा वो केवल किस लैंग्वेज में होगा, इंग्लिश में होगा, क्योंकि ऑप्शन को लेके ऐसा समझने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और मेरी जो बोलने की और समझाने की लैंग्वेज रहेगी वो हिंदी रहेगी। तो स्टार्ट करते हैं हम पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, Union Minister for Road Transport Highways virtually inaugurated its upstream carriage carriageway of the Mahatma Gandhi Bridge Setu over which river of Bihar. मैं हिंदी में पढ़ देता हूं इसको क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा सा शायद डिफिकल्ट लग रहा हो। केंद्रीय सड़क परिवहन राज्य मार्ग मंत्री ने बिहार की किस नदी पर महात्मा गांधी सेतु के अपस्ट्रीम कैरिजवे का उद्घाटन किया? तो एक सिंपल सा बताता हूं, इसमें क्वेश्चन में क्या पूछा है कि महात्मा गांधी जो ब्रिज सेतु बना गया है वो कौन सी रिवर के ऊपर जो है वो बना है। ये आपने मुझे बताना है कि कौन सी रिवर के ऊपर उसको बनाया गया है, क्योंकि उसके ऊपर ये फोर लेन जो ब्रिज बना है ये बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये फोर लेन का मतलब है दो साइड इस साइड से, दो साइड से इस साइड से आने जाने के लिए रास्ता जो है वो बना हुआ है। तो ये फोर लेन ब्रिज जो पाँच किलोमीटर का मतलब नदी के ऊपर ही है सिर्फ, तो महात्मा गांधी सेतु कौन सी रिवर के ऊपर है, गंगा रिवर के ऊपर है। याद रखना इसको। ये इधर से पटना और हाजीपुर को आपस में अगर आप देखोगे तो क्या करेगा, ये कंबाइन करता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है गंगा रिवर के ऊपर महात्मा गांधी ब्रिज। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, this means the two lanes are completed of the four lane bridge which is in being renovated. चार लेन जो हैं वो बनना है, जिसमें से दो लेन्स कंप्लीट हो चुकी हैं, दो लेन का जो रेनोवेशन है वो पेंडिंग पड़ा हुआ है। तो 5.5 किलोमीटर की जो ऑलमोस्ट लेंथ है इसकी, जो पटना से हाजीपुर के बीच में है, उसको रेनोवेट जो है वो किया जा रहा है। और concrete super structure by new steel deck super structure की तरह से इसको बनाया जा रहा है। मतलब इसमें स्टील का यूज किया जाएगा ताकि कभी भी जो है वो ये रोड खराब ना हो। और डिजाइन जो है वो किसने तैयार किया, आईआईटी रुड़की ने जो है वो इसका डिजाइन तैयार किया। ये भी पूछ सकते हैं कि किस संगठन के साथ, किस इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर ये ब्रिज को तैयार किया गया, ये पुल को तैयार किया गया, तो आईआईटी रुड़की, याद रखेंगे। और ये पहला ऐसा ब्रिज है पूरे इंडिया का जिसमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज़ की जा रही है, क्योंकि आप देख रहे हो इसमें स्टील डेक का यूज़ किया जा रहा है, स्टील जो है वो यूज़ किया जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहले सीमेंट का यूज़ ज़्यादा करते हैं हम, लेकिन इसमें स्टील का यूज़ जो है वो ज़्यादा किया जा रहा है। और आपको पता है रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हमारे कौन है, नितिन गडकरी जी हैं, तो इसको याद रखना आपने। ये river Ganga in parallel to M G Setu who has been announced by Nitin Gadkari to facilitate of ships under it. इसके नीचे से शिप्स का भी जो है वो परिवहन रहेगा ताकि कोई भी दिक्कत जो है वो ना आए चलने में। तो याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर में इसको uh, लिख लो आप, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आप मार्क कर लो इसको, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक है। नेक्स्ट आते हैं, Bihar chief minister Nitish Kumar released a book titled Siyasat में सदस्यता, who is author of this book. तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लो, बुक्स वाली कैटेगरी में लिख लो, सियासत में सदस्यता किसने बुक को लिखा है, जिसको नीतीश कुमार जी ने रिलीज किया, ये सबसे बड़ी बात है इसमें। तो याद रखना है, जो हमारे पूर्व विधानसभा के स्पीकर थे विजय कुमार चौधरी जी, उन्होंने इस बुक को लिखा था। अभी कौन बने, अभी भी विजय नाम से ही एक पर्सन बने हैं हमारे स्पीकर, वो कौन है, विजय सिन्हा जी हैं। याद रखना है विजय सिन्हा जी नए स्पीकर बने हैं अभी। लेकिन आपने इस बात को एक और याद करना है कि ऐसा बिहार विधानसभा में पहली बार हुआ है कि कोई भाजपा का स्पीकर बना है, बीजेपी के से कोई बंदा जो है वो स्पीकर बना है, वो कौन है, विजय सिन्हा। लेकिन ये पूर्व हैं विजय कुमार चौधरी जी, आ, उन्होंने इस बुक को लिखा है सियासत में सदस्यता। तो याद रखना है, देखो आप नीतीश कुमार जी लॉन्च कर रहे हैं इस बुक को, और बिहार असेंबली सेक्रेटरीट में इस बुक को क्या किया है, पब्लिश जो है वो किया है। ये बताता है कि जो नीतीश कुमार जी की सरकार में जो बहुत सी स्कीम्स चलाई गई, उनके वेलफेयर मेजर्स चलाए गए, उसके बारे में ये बुक जो है वो बताती है। तो याद रखना है कौन से स्पीकर, जो पूर्व स्पीकर हैं विजय कुमार चौधरी जी, अभी किसको बनाया गया, विजय सिन्हा जी को बनाया गया है। कहाँ से जीते हुए हैं चुनाव विजय सिन्हा जी? विजय सिन्हा जी जो हैं वो लखीसराय से जीते हुए हैं। कहाँ से? लखीसराय से जीते हुए हैं। याद रखेंगे भाई, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी ये न्यूज़, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं union minister of railways flag off the first Indian Kisan rail. पहली किसान रेल जो है वो स्टार्ट की गई। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में इसको मार्क कर लो। Special parcel train from Maharashtra, Maharashtra में कहाँ से स्टार्ट हो रही है? देवलाली से स्टार्ट हो रही है, to Bihar which railway station, Bihar के किस रेलवे स्टेशन तक ये जाएगी, ये आपने मुझे बताना है कि कौन से रेलवे स्टेशन तक बिहार का इसको चलाया गया है। तो बता दो भाई फटाफट, सब बच्चे बता देंगे, ये तो मेरे ख्याल से बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि कहाँ तक ये चलेगी। तो बहुत ही सिंपल है कि ये महाराष्ट्र महाराष्ट्र से स्टार्ट होके कहाँ तक जाएगी, ये दानपुर रेलवे स्टेशन या दानापुर रेलवे स्टेशन तक जो है वो जाएगी। तो याद रखना दानापुर किसान रेल, इसको देवलाली दानापुर किसान रेल भी कहा जाता है, और ये क्वेश्चन आने की संभावना सबसे ज्यादा है, तो याद रखना है।
जो केंद्रीय रेल मंत्री हैं उन्होंने भारत में पहली किसान रेल जो महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर रेलवे स्टेशन के लिए एक विशेषित पार्सल ट्रेन को रवाना किया। याद रखना है किसान रेल बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप यहाँ पे भी देख सकते हो देवलाली दानापुर किसान रेल तो है वो चलेगी और इसको थ्रू वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के थ्रू जो है वो मोदी जी ने क्या किया, लॉन्च किया और साथ में रेल मिनिस्टर भी थे। और first ever multi commodity train of Indian Railways जो कि अलग अलग तरह के फ्रूट्स लाइक अनार हो गया, केला हो गया, अंगूर हो गए, वेजिटेबल्स होगी जिसमें शिमला मिर्च हो गया, पत्तगोभी होगी, ये सारी चीज़ें जो है वो लेके जाएंगे। और ये ट्रेन हफ्ता भर चलेगी, मतलब हफ्ते के बेसिस पे चलेगी, हफ्ते में एक बार चला करेगी। The launch of Kisan Rail is a step toward achieving the target of doubling the farmer income 2022। मतलब ये इसलिए चलाया गया ताकि किसानों का जो पैदावार है वो दूसरे लोगों तक पहुंच सके और उससे क्या होगा कि किसानों की आय जो है वो डबल हो सकती है। ये टारगेट है सरकार का कि किसानों की आय 2022 तक हमने डबल कर देनी है। तो याद रखना किसान रेल कहां से कहां तक चल रही है। नेक्स्ट आते हैं, Bihar State Pollution Control Board has signed a memorandum of agreement with which institute to set up a geological information system based platform for air quality management in Bihar. मतलब क्या होगा इसका कि यहाँ पे क्या होगा कि ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम बनाना है कि आपको मैप के अंदर ही पता लग जाया करेगा कि यहाँ पे पोल्यूशन जो है वो क्या है, ज़्यादा है और इसको मैनेज करने की ज़रूरत है। किस इंस्टीट्यूट के साथ ये किया गया है कि भौगोलिक सूचना आपको मिल जाए कि वायु गुणवत्ता प्रबंधन वहां पे कैसा है और उसको ठीक करना है। ये किस इंस्टीट्यूट के साथ जो Bihar state pollution control board ने ये टाई अप किया है। तो फटाफट मुझे आंसर बता दें। फिर से काफ़ी बच्चों को तो आंसर पता होगा जो रेगुलर करंट अफेयर कर रहे थे और जो करंट अफेयर के साथ जुड़े हुए थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो क्या आंसर होगा? आईआईटी दिल्ली होगा। याद रखना किसके साथ टाई अप किया, आईआईटी दिल्ली के साथ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो डॉक्टर सांगनिक दे एसोसिएट प्रोफेसर जो कि एटमॉस्फेरिक साइंस का डिपार्टमेंट है उनका, उसमें आईआईटी दिल्ली में इस प्रोजेक्ट को लीड करेंगे। द एग्रीमेंट जो है वो 10 लाख रुपए में कॉस्ट करेगा, will provide for exchange of technical expertise between IIT Delhi and Bihar State Pollution Control Board. तो दोनों के बीच में ये टाई अप हुआ है। याद रखना है पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है बता देगा। तो आईआईटी दिल्ली। नेक्स्ट आते हैं, which university of Bihar won Skoch award. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड आ गया आपके लिए कि ये अवार्ड किसने जीता है, बिहार स्कॉच अवार्ड। और ये किसने जीता है, ये बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ने जीता है। इसको रट लो, क्वेश्चन को याद कर लो, क्वेश्चन आने की संभावना अधिक है। तो स्कॉच अवार्ड किसने जीता है, बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर सूचना एवं संचार तकनीक के माध्यम से ग्रामीण युवाओं और महिलाओं को तकनीकी हस्तांतरण और क्षमता संबंधन के लिए 66th स्कॉच अवार्ड जो है वो प्रदान किया गया है। 66th स्कॉच अवार्ड ये नंबर है उसका। और महिलाओं को सशक्त करने के लिए, ग्रामीण युवाओं को सशक्त करने के लिए, उनको तकनीक सिखाने के लिए, स्किल प्रोवाइड करने के लिए ये किया गया है। और बिहार कृषि विद्यालय सबौर के कुलपति कौन है, प्रोफेसर डॉक्टर अजय कुमार सिंह को Peri urban agriculture for livelihood विषय पर लखनऊ में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार में लाइफ टाइम अचीवमेंट प्रदान अवार्ड प्रदान किया गया। अब देखो, ये अवार्ड जो है वो सब लोग नहीं पढ़ेंगे, लेकिन आप StudyIQ के स्टूडेंट हो, आपने पढ़ा होगा सब कुछ। और वो अवार्ड का नाम क्या है? Peri urban agriculture for livelihood. Peri urban agriculture for livelihood award किसको मिला है? बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के जो कुलपति हैं डॉक्टर अजय कुमार सिंह जी को ये अवार्ड उनको मिला है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है। क्योंकि एग्रीकल्चर के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूट है बिहार का, वो बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ही है, जो सबसे ज़्यादा चीज़ें जो है वो क्या करती हैं, आगे लेके आती हैं, लोगों को बताती हैं कि इस तरह से आप मिट्टी पे आ, आ, खेती कर सकते हो, आपकी आय डबल हो सकती है। तो यही बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी सबसे इंपॉर्टेंट, तो याद रखना है Skoch award Bihar agriculture university. Next आते हैं, the Bihar health department has launch the which mobile app application that will help citizen register for COVID nineteen test. मतलब आप ऑनलाइन ही ये बता सकते हो, मतलब ऐप के ऊपर जाके आप ये बता सकते हो कि हमने टेस्ट कराना है और आपको पंजीकरण करने में क्या करेगा, मदद करेगा, ताकि आपको उनको भी पता लग जाए कि इन लोगों ने जो है वो टेस्ट करवाना है, तो आप तक सेफली पहुंच सकते हैं, वो आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। तो इस ऐप का नाम क्या है? संजीवन। आंसर क्या होगा? बी, संजीवन। मैं आपको इसकी प्रतिमा दिखाता हूँ कैसे दिखती है ये। संजीवन ऐप स्वास्थ्य विभाग बिहार की तरफ से क्या किया गया, लॉन्च किया गया। इसमें आप पंजीकरण कर सकते हो कि हमने जांच जो है वो कोविड नाइन्टीन की करवानी है, तो आपको जाने की जरूरत नहीं, वहीं आके जो है वो आपका टेस्ट जो है वो कर देंगे। तो ये इस ऐप का जो है वो आप कह सकते हो लाभ है। नेक्स्ट आते हैं, recently famous writer from Rajendra, कौन है? Recently famous writer from Rajendra Jha Raj passed away, he was writer of which language. हाल ही में राजेंद्र झा राज के प्रसिद्ध लेखक का निधन हो गया, वे किस भाषा के लेखक थे? तो नाम याद रखना है, राजेंद्र झा राज, इनका देहांत हो गया, तो किस भाषा से संबंध रखते थे, ये आपने मुझे आंसर बताना है। फिर से बहुत से बिहार के बच्चों को पता होगा इसका आंसर क्या होगा, भाई तीनों ही लैंग्वेज प्रख्यात लैंग्वेज हैं, तो आंसर क्या होगा? मैथिली के एक बहुत ही मान्य कवि थे। किसके कवि थे? मैथिली के एक बहुत ही फेमस कवि रहे हैं और आप कह सकते हो लेखक रहे हैं। तो बहुत सी भाषाओं में इन्होंने वैसे लिखा है, लेकिन मैथिली के लेखक के रूप से इन्हें जाना जाता है। राजेंद्र झा राज, याद रखना है, राजेंद्र झा राज। नेक्स्ट आते हैं, Sushant Singh Rajput film city will be establish in which district of Bihar. तो सबको पता है सुशांत सिंह राजपूत फिल्म सिटी का आ, कह दिया गया कि यहाँ पे बनाई जाएगी, तो कहाँ पे बनाई जाएगी? तो आंसर क्या है दोस्तों इसका? आंसर कोई भी नहीं है इसमें से, याद रखना। आपको पता है कि मैं एक आधा क्वेश्चन ऐसा डालता हूं कि आप लोग कंफ्यूज हो जाएं और याद रखें इसको, तो वो आंसर क्या है? मुंगेर। वैसे तो बहुत जगह पे अनाउंस हो गया कि बनाई जाएंगी, लेकिन आपने मेन जिला याद रखना है, मेन जगह याद रखनी है, वो कौन सी है? मुंगेर, जहां पे इसको लगाया जाएगा। सुशांत सिंह राजपूत फिल्म सिटी कहाँ पे लगाई जाएगी? मुंगेर में लगाई जाएगी।
और अगर आपको मुंगेर ऑप्शन के अंदर ना हो, जैसे कि इस ऑप्शंस में था, तो फिर आंसर आप क्या लगाओगे? फिर आंसर बहुत ही सिंपल आएगा, फिर आंसर क्या आएगा? भागलपुर। तो दोनों आंसर मैंने बता दिए, क्योंकि सबसे पहले ये अनाउंस कर दिया गया था कि मुंगेर में बनाई जाएगी। जो भारतीय आप कह सकते हो सब लोग पार्टी है, उन्होंने कह दिया था कि हम जो हैं वो ये फिल्म सिटी का निर्माण करेंगे, कहाँ पे करेंगे? मुंगेर में करेंगे। लेकिन बाद में ये भी कह दिया गया कि एक जगह और है जहां पे करेंगे, वो कहाँ पे करेंगे? भागलपुर में करेंगे। तो दोनों ही आंसर सही हैं, क्योंकि अभी और भी जगह पे अनाउंसमेंट हो रही है, तो इसलिए ये क्वेश्चन आने की संभावना कम है क्योंकि एक से ज़्यादा जगह होगी। लेकिन आपने दो जगह याद रखनी है, मुंगेर और भागलपुर, दोनों में जो है वो इसका निर्माण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, When is Bihar Earth Day celebrated each year from 2011? 2011 से बिहार अर्थ डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लो, बिहार पृथ्वी दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? 2011 से नीतीश कुमार जी ने इसको स्टार्ट किया था और ये टारगेट लिया था कि पाँच जून, पाँच जून जो कि हमारा वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है, से लेकर 9 अगस्त तक, क्योंकि 9 अगस्त को क्या होता है वर्ल्ड, आप देख सकते हो बिहार अर्थ डे जो है वो हमारे पास 9 अगस्त को होता है। तो इसके बीच में हमने कितने पौधे लगाने हैं? इसके बीच में हमने लगाने हैं दो पॉइंट इक्यावन करोड़, मतलब टू पॉइंट इक्यावन करोड़। और दो पॉइंट इक्यावन करोड़ जो पौधे वे हमने लगाने हैं इस टाइम पीरियड के अंदर 5 जून से लेकर 9 अगस्त के बीच में, क्योंकि ये वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे होता है, ये बिहार अर्थ डे होता है। याद रखना है 9 अगस्त को बिहार अर्थ डे होता है। इसी दिन क्रांति दिवस भी जो है वो मनाया जाता है। तो बहुत से दिन है जो आप याद रख सकते हो, और आपने याद रखना है कि वर्ल्ड अर्थ डे के साथ कंफ्यूज नहीं कर लेना इसको। वर्ल्ड अर्थ डे जो है वो 22 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को। लेकिन ये हमारे पास क्या है, बिहार अर्थ डे, ये कब मनाया जाता है? 9 अगस्त को। बहुत सी चीजें 9 अगस्त को हुई तो याद रख सकते हो 9 अगस्त को। हिस्ट्री में बहुत सी चीजें 9 अगस्त को हुई थी। और बिहार पृथ्वी दिवस के अवसर पर रविवार को जल जीवन हरियाली अभियान के तहत धरती को बचाने के संकल्प के तहत पौधा रोपण का अभियान चलाया जा रहा है। तो बहुत से पौधे लगाने, मैं आपको बता चुका हूँ, राज्य भर में दो करोड़ इक्यावन लाख पौधे जो हैं वो लगाने का संकल्प लिया गया था कि इसको 5 जून से लेकर 9 अगस्त के बीच में इसको ऐसा करना है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य था कि फॉरेस्ट एरिया ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जाए, हरित आवरण जो है बढ़ाया जाए, पंद्रह प्रतिशत से बढ़ाकर कितना करना है, सतारह प्रतिशत करना है। तो याद रखना है पंद्रह प्रतिशत से करके इसको सतारह प्रतिशत तक लेके जाना है, मतलब फिफ्टीन परसेंट से सेवनटीन परसेंट कर देना है। तो इस चीज़ को आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which person from Bihar has secured first position in the PM self reliance competition. प्रधानमंत्री की आत्मनिर्भरता प्रतियोगिता प्रतियोगिता में बिहार के किस व्यक्ति ने पहला स्थान हासिल किया है? तो आप यहाँ पे नाम तो देखो, यहाँ पे आपको पता लग रहा है क्या होगा, क्या नाम है, अनुराग कुमार। तो इन्होंने पहला स्थान जो है वो क्या किया है, हासिल किया है। जो प्रधानमंत्री की आत्मनिर्भरता प्रतियोगिता चल रही थी उसमें पहला स्थान अनुराग कुमार जी ने किया है। और आप यहाँ पे उनका फोटो देख सकते हो और आपको याद भी रहेगा। तो आप देख सकते हो अनुराग कुमार कहाँ से बिलोंग करते हैं, बेगूसराय से बिलोंग करते हैं। सेल्फ रिलायंस कंपटीशन था, उसमें रैंक हासिल किया, पहला रैंक Creating the best and useful mobile application, उसके लिए उन्होंने किया है। उन्होंने एक मोबाइल एप्लीकेशन बनाई थी जिसका नाम था कैप्शन प्लस। क्या नाम था? Caption plus. इस मोबाइल ऐप का फीचर क्या है कि ऑटोमेटिकली ऐड कर देती है कैप्शन और हैशटैग टू एनी पोस्ट और वीडियो ऑन द सोशल और YouTube which that needs a caption और हैशटैग। मतलब आपने कोई वीडियो डाला तो काफ़ी बच्चे ऐसे डालते हैं वीडियो हैशटैग है ना, रेलवे एग्जाम है ना, हैशटैग रेलवे एग्जाम। तो अगर आप रेलवे एग्जाम लिख दोगे ये हैशटैग अपने आप ही लगा देगा। तो मतलब ये इस ऐप की सम, आप कह सकते हो खासियत है। और मैं देख रहा हूँ कुछ टाइम से आ, मतलब आ, मैं जनवरी से आपको ये करंट अफेयर सीरीज़ करवा रहा हूँ और, और भी स्टेट्स के मैं करंट अफेयर ऑलमोस्ट सारी स्टेट्स के करंट अफेयर मैं करवाता हूँ। तो मैं एक चीज़ नोटिस कर रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा ऐप बनाने का जो श्रेय जा रहा है वो इस बार बिहार के जो हम कह सकते हैं कि स्टूडेंट्स हैं, यूथ हैं, वो बहुत इसमें आगे हैं। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस जो है वो इसके अंदर है। और अनुराग को इस काम के लिए 20 लाख रुपए जो है वो इस योग्यता के प्रतियोगिता के तहत मिले हैं। तो आपने एक तो ऐप का नाम याद रखना है कैप्शन प्लस, और जैसे मैंने पिछली वीडियो में एक ऐप करवाया था आपको मैग टैप, उसको तीन बंदों ने बनाया था, जो कि वेब ब्राउजर भी है, आप स्कैन भी कर सकते हो उसमें, रीडर भी है, डिक्शनरी भी है, तो वो मैग टैप था। ये कौन सी है? कैप्शन प्लस है, याद रखेंगे स्टूडेंट्स। नेक्स्ट आते हैं, who inaugurated Bapu art gallery at the Bapu Sabhagar Patna. तो बताएंगे किसने इनॉग्रेट किया है बापू आर्ट गैलरी को बापू सभागार पटना में। तो आंसर क्या होगा इसका? नीतीश कुमार जी होगा। क्या आंसर होगा? नीतीश कुमार जी। आप देख सकते हो यहाँ पे बापू सभागार, उसमें खोला गया बापू आर्ट गैलरी को, जिसमें आप कह सकते हो कि गांधी जी के जो कुछ रेयर पिक्चर्स हैं वो वहाँ पे लगाई गई हैं, एक तरह से म्यूजियम की तरह इसको डेवलप किया गया है। तो आर्ट गैलरी बनाई गई है, याद रखना है। और आपको क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि बापू आर्ट गैलरी कहाँ पे बनाई गई है, तो पटना में, या फिर आपको पूछेगा कहाँ पे, तो बापू सभागार में। तो याद रखोगे आप इसको। नेक्स्ट आते हैं अगला question, where has the monsoon session of Bihar legislative assembly held due to COVID nineteen. Most important question में इसको मार्क कर लो कि क्योंकि बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली का सेशन बिहार विधानसभा में नहीं हुआ, इस बार पहली बार हुआ कि वो विधानसभा के बाहर कहीं पे हो रहा है, तो वो कहाँ पे हो रहा है ये जगह आपने मुझे बतानी है कि मानसून सत्र जो है वो बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली का कहाँ पे हुआ। तो मेरे ख्याल से अगर बच्चे थोड़ा सा अवेयर हैं, करंट अफेयर पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, तो ये हर न्यूज़पेपर ने इस न्यूज़ को कवर किया था। तो आंसर क्या है इसका? Samrat Ashok international convention centre. इसको याद कर लो कि ऐसा पहली बार हुआ है कि बिहार में बिहार विधानसभा का सेशन विधानसभा में ना होके कहीं पे बाहर हुआ था, Samrat Ashok international convention centre. आप देख सकते हो ये कन्वेंशन सेंटर यहाँ पे, यहाँ पे ये सेशन हुआ था। और monsoon session Bihar legislature is likely to be four hour affair on a single day on 3 August at Patna Gyan Bhavan on the Samrat Ashok International Convention Center due to positive cases of COVID-19. कहाँ पे हुआ था? पटना के ज्ञान भवन, जो कि सम्राट अशोक इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर का है। तो याद रखेंगे। और ये सिर्फ चार घंटे का सेशन था, सिर्फ एक पूरा करना था, एक फॉर्मेलिटी से एक उसको पूरा करना था, और ऐसा पहली बार हुआ कि बाहर हुआ है, विधानसभा के अंदर नहीं हुआ।
नेक्स्ट आते हैं, where will be specialised training centre for a special task force will be established. एक नया ट्रेनिंग सेंटर जो है वो इस्टेब्लिश हो रहा है जिसमें खास तरह के जो ट्रेनिंग जो है वो प्रोवाइड की जाएगी, स्पेशल टास्क फोर्स जो है वो बनाई जाएगी। कहाँ पे बनाई जाएगी? बोध गया में। याद रखना है कहाँ पे बनाई जाएगी, बोध गया में। तो आप यहाँ पे देख सकते हो विशेष टास्क फोर्स के लिए विशेष प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पे स्थापित किया जाएगा, बोध गया में। तो आप यहाँ पे देख सकते हो पंद्रह करोड़ रुपए जो है वो इसके ऊपर लगाए जाएंगे सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, और स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग सेंटर बनाया जाएगा स्पेशलाइज्ड टास्क फोर्स के लिए। Union Cabinet recently gave its approval to the Home Ministry plan to raise anti Naxalite special forces, जो कि नक्सलबाड़ी एरियाज हैं, नक्सल प्रभावित एरिया हैं, वहाँ पे खास करके बिहार, झारखंड, उड़ीसा और छत्तीसगढ़, इनमें जो है वो अलग अलग तरह की जो है वो स्पेशल टास्क फोर्स का होना ज़रूरी है ताकि इनसे जो है वो इनको संभाला जा सके किसी भी तरह से। तो इनको एडिशनल फंड भी जो है वो क्या किए जा रहे हैं, प्रोवाइड किए जा रहे हैं। This special task force will train around 200 personnel in guerrilla warfare. तो गोरिल्ला जो लड़ने की एक कला है तो उसमें प्रशिक्षित करेंगे 200 पर्सोनल्स को, मतलब 200 बंदों को। और सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से 75% खर्चा लिया जाएगा और स्टेट गवर्नमेंट इसमें 25% खर्चे का अनुदान जो है वो करेंगे। तो याद रखना आपने। और ये कहाँ पे खोला जा रहा है, बोध गया में। नेक्स्ट आते हैं, according to the ranking released by the Union Ministry of Education, which university of Bihar gets rank 15 among 40 central universities. मतलब 40 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज जो टॉप यूनिवर्सिटीज हैं उसमें बिहार की एक यूनिवर्सिटी ने टॉप किया है। ओवरऑल उसका रैंक 15 है, लेकिन बिहार की यूनिवर्सिटी में वो पहला रैंक है। और वो कौन सी यूनिवर्सिटी है? Central University of South Bihar. याद रखना है कौन सी यूनिवर्सिटी है, Central University of South Bihar. उसने इसके अंदर जो है वो रैंकिंग हासिल की है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, Central University of South Bihar has defeated Mahatma Gandhi Central University. पहले महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऊपर थी, लेकिन वो उसको हरा दिया क्योंकि महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी का रैंक जो है वो ट्वेंटी थर्ड है। तो in the neighbouring state Central University of Jharkhand has secured forty percent, forty percent, लेकिन इसका रैंक कितना है, सिक्सटी थ्री परसेंट है, इनका फिफ्टी नाइन परसेंट है महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी का, और झारखंड जो है वो झारखंड की फोर्टी परसेंट है। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने परफॉर्मेंस देखी है अलग अलग तरीके से, जिसमें अलग अलग पैरामीटर हैं कि कितने बच्चे एडमिशन ले रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएट कितने कर रहे हैं, अंडर ग्रेजुएट कितने कर रहे हैं, पीएचडी कितने हैं, एमफिल स्टूडेंट डाइवर्सिटी कितनी अलग अलग जगह से आए हुए हैं या वहीं एक ही एरिया के हैं, क्वालिटी कैसी है, फैकल्टी कैसी है, पीएचडी है कैसे हैं, स्टूडेंट टीचर रेशो कितनी है, टीचर की वैकेंसीज कितने टाइम बाद निकालते हैं, सारी चीज़ें देखी जाती हैं। तो Central University of South Bihar ने इतने नंबर जो है वो हासिल किए हैं, याद करने की ज़रूरत नहीं है, जबकि महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी की तरफ से इतने नंबर हासिल किए गए। तो आपने याद रखना है टॉप यूनिवर्सिटी बिहार की कौन सी है, Central University of South Bihar, जिसका रैंक जो है वो सबसे ऊपर आया है।
नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, which product of Bihar has registered to get GI tag? Geographical indication tag जो है वो बिहार के प्रोडक्ट के लिए रजिस्टर कर दिया है, वो मिलने की संभावना है, जल्दी ही मिल जाएगा। तो आपने मुझे बताना है वो कौन सी कौन सी चीज़ है जिसके लिए उन्होंने टैग की मांग जो है वो की है, ताकि एक ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग जो है वो मिल जाए, जिससे वो चीज़ को आप आराम से प्रोड्यूस कर सकते हो और कोई भी इसको प्रोड्यूस नहीं कर सकता। और वो कौन सा प्रोडक्ट है दोस्तों? मखाना है। और ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप उस चीज़ के लिए, आपको पता है कि हमारी स्टेट ने सबसे पहले उसको स्टार्ट किया था, ओरिजिनलिटी हमारी स्टेट की है या हमारी जगह की है या हमारे लोगों की है, तो आप उसके लिए जीआई टैग जो है वो मांग सकते हो। तो उससे क्या होगा, कोई और इसको नहीं बना पाएगा और आपकी ओरिजिनलिटी आपके पास रहेगी। तो ये मखाना जो है वो जीआई टैग के लिए रजिस्टर किया गया है, अभी इसको मिला नहीं है। तो प्री एग्जामिनेशन स्टेज में आप देख सकते हो यहाँ पे बिहार का मखाना। और अगर आप देखोगे बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की तरफ से जो है वो ये डाला गया है कि हमें इसका वो मिलना चाहिए, पेटेंट मिलना चाहिए। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि डेट ऑफ फाइलिंग है चौदह अगस्त जो है वो डेट ऑफ फाइलिंग है, और कैटेगरी कौन सी है, एग्रीकल्चर। तो बिहार मखाना को ये दिया गया है। और कौन कौन से प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिल चुका है, तो अगर मैं आपको बताऊं, भागलपुर सिल्क है, क्या है, भागलपुर सिल्क, भागलपुर सिल्क है इसमें, इसमें सिक्की ग्रास है, पता होगा ये तो बच्चों को, सिक्की ग्रास जो बिहार के अंदर बहुत ही फेमस है, हैंडीक्राफ्ट में आ जाएगा ये, भागलपुर सिल्क भी और सिक्की भी हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स में आ जाते हैं ये। एक और आता है हैंडीक्राफ्ट में जिसको हम क्या कहते हैं, खतवा वर्क ऑफ बिहार, क्या कहते हैं, खतवा वर्क ऑफ बिहार, या उसको एप्लीक वर्क ऑफ बिहार भी कह देते हैं। एक शाही लीची आ गया आपके पास, शाही लीची एग्रीकल्चर में आ जाएगा। एक कतरनी राइस आ जाएगा या कटरनी राइस आ जाएगा, कतरनी राइस बहुत ही फेमस। जरदालू मैंगो जो कि मैं आपको बता चुका हूँ, जरदालू मैंगो जो है वो भी बिहार का जो है वो जीआई टैग के अंदर आता है। और एक क्या आता है हमारे पास, मगही पान, यस मगही पान, याद रखोगे इसको, मगही पान, ठीक है, इसको बीतल पान भी कहा जाता है, मगही पान भी कह देते हैं। तो कितने प्रोडक्ट्स हो गए देखो, भागलपुर सिल्क हो गया, सिक्की ग्रास हो गया, एक हमारे पास खतवा वर्क ऑफ बिहार हो गया, ये तो हमारे पास हैंडीक्राफ्ट हो गया, शाही लीची आ गया एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में, कतरनी राइस आ गया, मगही पान आ गया, और एक अभी अभी हमने बताया बिहारी मखाना, लेकिन ये अभी आया नहीं है, अभी रजिस्ट्रेशन के लिए इसको डाला है। तो कितने प्रोडक्ट्स हो जाएंगे हमारे पास, टोटल प्रोडक्ट्स हो जाएंगे आठ, अगर मखाना को भी मिल जाता है, अगर मखाना को भी मिल जाता है, तो याद रखना आपने इसको। नेक्स्ट आते हैं IIT Patna ties up with which company for a joint research in artificial intelligence. आजकल दौर है भाई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, तो आ, मतलब डिजिटल टेक्नोलॉजी को डेवलप करने का है, तो आपने मुझे बताना है कि कौन सी यूनिवर्सिटी के साथ आईआईटी पटना का टाई अप तो हो गया, कौन से इंस्टीट्यूशन के साथ, मतलब कौन सी कंपनी के साथ ये टाई अप हुआ है कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को डेवलप करेंगे।
और कृत्रिम बुद्धिमत्ता मतलब इतना ज़्यादा अच्छा सिस्टम हो चुका है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कि मशीन अब इंसानों की तरह ही बात कर रहा है, समझ रहा है उसको, इमोशनल आ चुके हैं उसके अंदर, रोता भी है वो। तो इसका मतलब क्या होगा, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही है। और आईआईटी पटना ने ये टाई अप किसके साथ किया है? फ्लिपकार्ट के साथ। किसके साथ? फ्लिपकार्ट के साथ। याद रखना है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के लिए, मशीन लर्निंग के लिए टाई अप किसके साथ हुआ है? फ्लिपकार्ट के साथ हुआ है। याद रखेंगे सर बिल्कुल। नेक्स्ट आते हैं, which district of Bihar awarded with best ATMA, that is ATMA मतलब agriculture technological management agency award for financial year 2019-20। किस जिले को वित्तीय वर्ष 2019-20 के लिए सर्वश्रेष्ठ एटीएम में that is the agriculture technological management agency के रूप में सम्मानित किया गया है? तो आंसर क्या होगा इसका बताएंगे फटाफट। और इसका आंसर दोस्तों क्या होगा? भागलपुर। पहला स्थान जो है वो भागलपुर को मिला है, दूसरा स्थान मुंगेर को मिला है, तीसरा स्थान जो है वो गोपालगंज को मिला है। तो याद रखना है, हमने तो बेस्ट पूछा है, पहला स्थान पूछा है तो भागलपुर आएगा, लेकिन अगर आप देखो आपको एग्जामिनर दूसरा भी पूछ सकता है तो मुंगेर आपने याद रखना है। ये वही दोनों जगहें हैं जहां पे सुशांत सिंह राजपूत फिल्म सिटी बनानी है। मुंगेर में भी कहा गया है, भागलपुर में भी कहा गया है, दोनों ही ऑप्शंस मैंने आपको बताई थी। और यही दोनों agriculture technology management agency award पाने वाली दो आप कह सकते हो डिस्ट्रिक्ट्स हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो भागलपुर जिले को वित्तीय वर्ष 2019-20 के लिए सर्वश्रेष्ठ आत्म पुरस्कार मिला है। इस तहत जिले को 1.5 लाख रुपए दिए गए ताकि वो और भी इसमें सुधार कर सकते हैं। कृषि पशु एवं मत्स्य संस्थान मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार ने यह पुरस्कार दिया। तो आप साथ में ये भी कर सकते हो क्योंकि अभी तो ये मंत्री नहीं रहे। मैं एक बहुत ही जल्दी मंत्रियों की सूची बनाने वाला हूँ, एक वीडियो पर लेके आ रहा हूँ आपके पास कि आप मंत्री जो हैं वो उसमें, अ, कवर कर पाएँ। जितने भी मंत्री जो नए बनाए गए हैं तो उसमें से पूछा जा सकता है आपको। नेक्स्ट आते हैं, which institute of Bihar has been approved by centre government to make it as railway university. किस यूनिवर्सिटी को अप्रूव, uh, कहा है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, अप्रूव किया है बेसिकली कि उसको रेलवे यूनिवर्सिटी जो है बना दिया जाएगा। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल आंसर है और याद रखना है ये है Indian railway institute of mechanical and electrical engineering, Indian railway institute of mechanical and electrical engineering. तो आप यहाँ पे देख सकते हो it was the oldest of the 5 centralised training institute for training officers of Indian railway. आप देख सकते हो कितना पुराना है, इसको 1888 में स्टैब्लिश किया गया था, लेकिन तब जो है वो सिर्फ, अ, मैकेनिकल ऑफिसर्स को ही, अ, जो पहले जो है वो ट्रेनिंग किसी और को मिलती थी, लेकिन बाद में मैकेनिकल ऑफिसर्स को ट्रेनिंग देने के लिए 1927 में इसको ओपन कर दिया। और ये कहाँ पे है? ये है जमालपुर में, मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में, बिहार के अंदर। तो इसको चुना गया है कि अब ये रेलवे, अ, यूनिवर्सिटी के तौर से इसको डेवलप किया जाएगा। तो याद रखना है इसको इस्टेब्लिशमेंट ईयर याद करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इसलिए होता है ताकि आप न्यूज़ को लंबे समय तक याद रख सकें। और मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में है ये, इस बात को भी आपने समझना है।
नेक्स्ट आते हैं, Bihar will host the senior national federation cup of which game. किस गेम का बिहार जो है वो आयोजन करेगा सीनियर नेशनल फेडरेशन कप का, और वो गेम आपने मुझे बतानी है। और वो यहाँ पे देख सकते हो आप गेम का नाम, वो कौन सी गेम है, खो खो। याद रखना है, खो खो का जो सीनियर नेशनल फेडरेशन कप होगा वो बिहार क्या करेगा, होस्ट करेगा, बिहार में वो आयोजित की जाएगी। नेक्स्ट आते हैं, in which district of Bihar a mobile lab named as Dhanvantari Chalant hospital started. Dhanvantari Chalant अस्पताल के नाम से एक मोबाइल लैब शुरू की गई है, कहां से की गई है ये आपने मुझे बताना है। तो आंसर क्या है दोस्तों इसका, डी है, बी एंड सी, मतलब बक्सर और भागलपुर दोनों में धन्वंतरी चलंत हॉस्पिटल जो मोबाइल लैब है वो स्टार्ट की गई है। क्या है इसके अंदर, जो केंद्रीय कौशल विकास मंत्री हैं महेंद्र नाथ पांडे जी, आपने अभी फोटो के अंदर देखा, एवं केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने संयुक्त रूप से वाराणसी के लिए मोबाइल लैब लबाइक, जिसको हमने नाम क्या दिया, धन्वंतरी चलंत अस्पताल का वर्चुअल माध्यम से हरी झंडी दिखाकर शुभारंभ किया। आप इस पिक्चर में देख सकते हो, यहां से उन वो शुभारंभ कर रहे हैं उसका। और गांव एवं शहरों में घूम घूम कर on the spot mobile lab bike 76 मतलब 76 प्रकार के ब्लड जांच एवं टेलीमेडिसिन की सुविधा प्रदान करेगी। मतलब 76 बीमारियों का वहीं पे जो है वो टेस्ट हो जाया करेगा और वहीं पे आपको मेडिसिन भी जो है वो प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसके पहले भागलपुर एवं बक्सर में हाल ही में यह सुविधा का शुभारंभ हुआ है। तो इसको याद रखना है कि भागलपुर और बक्सर में इस सुविधा का उद्घाटन किया गया। धीरे धीरे करके पूरे बिहार में इसका जो चलन है वो बढ़ेगा और नाम क्या है, धन्वंतरी चलंत। इंपॉर्टेंट है, ये सारे बच्चों को नहीं आता होगा, बार बार कहता हूँ StudyIQ के स्टूडेंट हो तभी आप इस चीज को जान पा रहे हो। क्लियर, याद रखना है धन्वंतरी चलंत अस्पताल कहाँ पे, भागलपुर बक्सर में। क्या करता है, 76 प्रकार के 76 टाइप्स ऑफ जो डिजीजेज हैं, बेसिकली ब्लड जांच के सैंपल देता है और उसकी बीमारियों का पता लगाता है और मेडिसिन भी वहीं पे प्रबंध करता है। नेक्स्ट आते हैं, how many police personnel of Bihar would be conferred conferred upon with the prestigious police medal on the occasion of Independence Day for their commendable performance in the crime investigation. कितने पुलिस वालों को बिहार की तरफ से, बिहार में से आप कह सकते हो इंडिपेंडेंस डे पे क्राइम इन्वेस्टिगेशन करने के लिए पुलिस मेडल दिया गया है। तो उसका आंसर बहुत ही सिंपल है। वैसे तो जो बच्चे न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले पेज की न्यूज़ यही थी कि कितने बंदों को यह मिला है। तो बेहतर क्राइम इन्वेस्टिगेशन के लिए कितने पुलिस वालों को बिहार से शामिल किया गया, इंडिपेंडेंस डे के दिन उनको सम्मानित किया गया, और वो कितने लोग हैं, 4 हैं बिहार से। तो याद रखना है। और मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से हैं। Police superintendent of Kishanganj Kumar Ashish हैं, कुमार आशीष। पुलिस इंस्पेक्टर विनोद कुमार पांडे हैं, संजीव कुमार विजिलेंस ब्यूरो के, and sub inspector of Begusarai Vivek Bharti हैं। तो याद रखेंगे Police superintendent of Kishanganj Kumar Ashish हैं, police inspector Vinod Kumar Pandey and Sanjeev Kumar हैं, village vigilance bureau and sub inspector of Begusarai Vivek Bharti ji हैं। तो याद रखना है कौन कौन पर्सन है, खास करके कुमार आशीष जी का नाम जो है वो याद रखना है। तो ये थे हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs. एक बार ऐसे करते हैं, रिवाइज कर लेते हैं फटाफट सबको, फिर जो है वो हम अगली वीडियो में आपके लिए फिर से नए Current Affairs को लेके आएंगे। तो सबसे पहले था महात्मा गांधी ब्रिज सेतु जो है वो कौन सी रिवर के ऊपर बनाया गया? गंगा के ऊपर जो है वो बनाया गया, उसको रेनोवेट किया गया, स्टील का इसमें मटेरियल यूज किया जा रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट एक बुक थी सियासत में सदस्यता, वो बुक किसने लिखी जिसका उद्घाटन नीतीश कुमार जी ने किया, वो कौन थे? हमारे पूर्व स्पीकर विधानसभा के विजय कुमार चौधरी जी। अभी कौन बने हैं? विजय सिन्हा जी बने हैं। याद रखना अभी कौन बने? विजय सिन्हा जी। नेक्स्ट था कि पहली किसान रेल का शुभारंभ किया गया, महाराष्ट्र से वो स्टार्ट हुई, बिहार तक आएगी। महाराष्ट्र में देवलाली से स्टार्ट हुई है और बिहार में कहाँ तक आएगी? दानापुर रेलवे स्टेशन तक आएगी, जो बहुत से फल सब्जियों को लेके आया करेगी ताकि किसानों की आय बढ़ सके। नेक्स्ट क्वेश्चन था ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम के through air quality management improve करनी है, मतलब मैप के ऊपर ही आपको पता लग जाया करेगा कि इसकी एयर क्वालिटी डाउन है, इसको इंप्रूव करना है। तो बिहार स्टेट पोल्यूशन बोर्ड की तरफ से ये एक साइन किया गया, कौन से इंस्टीट्यूट के साथ साइन किया गया? तो मैंने बताया था आईआईटी दिल्ली के साथ इसको साइन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन था बिहार स्कॉच अवार्ड जो है वो किसको मिला है, किस यूनिवर्सिटी को मिला है? तो आंसर याद रखना आपने, स्कॉच अवार्ड जो है वो बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी को दिया गया है। नेक्स्ट था which mobile phone application that will help citizen register for COVID nineteen test. आप ऐप पे ही अपना पंजीकरण करवा सकते हो कि आ, आ, आपको जो है वो कोविड नाइन्टीन का टेस्ट करवाना है, तो उस ऐप का नाम क्या है? संजीवन। याद रखना है संजीवनी नहीं है, संजीवन, संजीवन नाम है। नेक्स्ट, राजेंद्र झा राज जी का देहांत हो गया, वो किस भाषा के कवि थे और वो कौन सी भाषा के कवि थे? मैथिली भाषा के कवि थे, बहुत ही प्रज्ञात कवि और आपने याद रखना है बहुत ही फेमस कवि। नेक्स्ट था सुशांत सिंह राजपूत फिल्म सिटी कहाँ पे इस्टेब्लिश की जा रही है बिहार में? तो उसके दो ऑप्शन है, एक तो भागलपुर में की जा रही है, डी आंसर लगा देना, अगर मुंगेर ऑप्शन में हो तो मुंगेर भी आप लगा सकते हो, लेकिन ये क्वेश्चन आने के चांसेस कम है क्योंकि और भी जगह पे अनाउंस हो गया कि इस नाम से फिल्म सिटी जो है वो बनेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन था बिहार अर्थ डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? बिहार अर्थ डे 9 अगस्त को जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट पोजीशन किसने हासिल किया प्रधानमंत्री सेल्फ रिलायंस कंपटीशन में? क्योंकि उन्होंने एक ऐप बनाई है, कौन सी ऐप बनाई है? कैप्शन प्लस, कि आपको हैशटैग जो है वो अपने आप ही क्या कर देता है, डाल देता है साथ में, और वो कौन है? अनुराग कुमार है। याद रखना है कौन है? अनुराग कुमार। इनको 20 लाख रुपए जो है वो दिए गए हैं अवार्ड के तहत। नेक्स्ट, बापू आर्ट गैलरी कहाँ पे खोली गई है? बापू सभा सागर पटना में खोली गई है। किसने उद्घाटन किया इसका? नीतीश कुमार जी ने उद्घाटन किया। आप देख सकते हो पिक्चर में बापू सभागार।
बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली का कोविड 19 का सेशन जो है वो कहाँ पे हुआ? तो आपने याद रखना है वो Samrat Ashok international convention centre में हुआ, कन्वेंशन सेंटर में हुआ, जो कि बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली में नहीं हुआ। ये ऐसा पहली बार हुआ है कोविड 19 के चलते हुए। नेक्स्ट, स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग सेंटर बनाया जाएगा स्पेशल टास्क फोर्स के लिए ताकि नक्सलाइट एरिया से लड़ा जा सके, और वो कहाँ पे बनाया गया? बोध गया में बनाया जाएगा, जहाँ पे स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग दी जाएगी, एक टास्क फोर्स तैयार की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार की किस यूनिवर्सिटी का रैंक टॉप 40 यूनिवर्सिटीज में फिफ्टींथ रैंक आया, मतलब बिहार की तरफ से वो पहली यूनिवर्सिटी है जो 40 में फिफ्टींथ रैंक पे आई है, तो वो कौन सी है? वो है central university of south Bihar. Central university of south Bihar, उसने महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी को पीछे छोड़ दिया है, इसका रैंक ट्वेंटी थर्ड है, लेकिन central university of south Bihar का रैंक फिफ्टींथ है। नेक्स्ट था बिहार को रजिस्टर किया गया है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग के लिए किस प्रोडक्ट को रजिस्टर किया है बिहार ने? वो है मखाना। याद रखना है कौन सा टैग है, मखाना। और मैं आपको बता चुका हूँ किन किन का टैग उनको मिल चुका है ऑलरेडी, वो मैं आपको जब हम इसको कर रहे थे क्वेश्चन को तब उस टाइम पे बता चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन था आईआईटी पटना ने टाई अप किया है किस कंपनी के साथ ताकि वो कृत्रिम जो बुद्धिमत्ता है उसको और बढ़ाएंगे, लोगों को डिजिटल स्किल्स देंगे, मशीन लर्निंग के ऊपर ध्यान देंगे, और वो कंपनी कौन सी है? फ्लिपकार्ट। याद रखना है कौन सी कंपनी है, फ्लिपकार्ट। नेक्स्ट है best agriculture technological management agency का अवार्ड किसको मिला है जिसने एग्रीकल्चर को बहुत अच्छे से मैनेज किया है, संभाला है उसको, तो वो कौन सी है? भागलपुर। भागलपुर का रैंक पहला है, मुंगेर का दूसरा है, गोपालगंज का तीसरा है, लेकिन पहला और दूसरा आपने इंपॉर्टेंटली याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं आ, किस यूनिवर्सिटी को या किस कॉलेज को सेंट्रल गवर्नमेंट ने रेलवे यूनिवर्सिटी बनाने का प्रस्ताव जो है वो पास कर दिया है, उन्होंने कह दिया है, अप्रूव कर दिया है, और वो कौन सी है? Indian railway institute of mechanical and electrical engineering, जो कि कहाँ पे है? मुंगेर में है, ये भी मुंगेर में है। Next, senior national federation cup जो खो खो का होगा वो बिहार होस्ट करेगा 2020 में, तो याद रखना है 2020 का सीनियर नेशनल फेडरेशन कप जो है वो बिहार ने खो खो का होस्ट करना है, लेकिन अभी कोविड के कारण नहीं हो पाया अभी तक, लेकिन आपने याद रखना है, फिर भी जगह आपको पता होनी चाहिए, बिहार ने होस्ट करना है। नेक्स्ट आते हैं बिहार की जो मोबाइल लैब है धनवंतरी चलंत, उसका इनॉग्रेशन किया गया है, कहाँ पे किया गया है? बक्सर और भागलपुर में किया गया। आंसर क्या होगा? बी एंड सी। ये 76 तरह के ब्लड सैंपल लेती है, टेस्ट करती है और मेडिसिन जो है वो टेली मेडिसिन प्रोवाइड करती है। नेक्स्ट, इंडिपेंडेंस डे के दिन जो पुलिस मेडल दिए गए, पुलिस सेवा मेडल दिए गए, वो क्राइम इन्वेस्टिगेशन के लिए बिहार के कितने लोगों को दिए गए? तो 4 लोगों को दिए गए। और 4 लोगों में मैंने बताया था जो नाम आपने याद रखने मोस्ट इंपॉर्टेंटली वो सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस कौन है? कुमार आशीष किशनगंज के, और 2 पुलिस इंस्पेक्टर हैं विनोद कुमार जी और संजीव कुमार जी, उनको मिला है, और एक सब इंस्पेक्टर हैं विवेक भारती जी, उनको मिला है, तो याद रखना है। तो ये थे हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट Current Affairs. तो अगली वीडियो के लिए आप StudyIQ के लिए फोकस करें, StudyIQ की वीडियोस को देखते रहें। और गाइज अगर आपको कोई डाउट आता है तो इस मेल आईडी पे आप डाउट भेज सकते हो, इन नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, 24 घंटे के अंदर विद इन 24 आवर्स आपका डाउट जो है वो सॉल्व हो जाएगा। Thank you guys for watching this video, और अगली वीडियो के लिए StudyIQ पे बने रहें। Thank you guys, take care.